दिल्ली के मिहरॉली में हुए श्रद्धावालकर मड़केस की तरह एक और युवती की हत्या का मामला सामने आया है। राजधानी के बाबा हरिदास नगर थाना क्षेत्र में 10 फरवरी को एक युवक ने अपनी लिव-इन पार्टन की हत्या कर दी। इसके बाद शब को फ्रिज में छिपा दिया। वो बॉडी को ठिकाने लगा पाता। इससे पहले ही किसी ने पुलिस को खबर कर दी। आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है डी-सी-पी क्राइम ब्रांच सतीश कुमार ने बताया कि मृतक निक्की यादव 22 हर्याना के जज़चर की रहने वाली थी। वो 2018 से पश्चमी दिल्ली के उत्तम नगर इलाके में साहिल गहलोत 24 के साथ लिविन में रह रही थी। साहिल की शादी परिवार ने कहीं और तै कर दी थी। इस बात पर 9 फरवरी को निक्की और साहिल के बीच बहस हुई। 10 फरवरी को साहिल ने ISBT के पास कार में मोबाइल केबल से निक्की का गला गोट कर हत्या कर दी। इसके बाद लाश को कार में लेकर घूमता रहा। फिर मित्राव गाउं के बाहरी इलाके में बने अपने धाबे के फ्रिज में छिपा दिया। पुलिस को किसी ने धाबे पर लाश छिपाए जाने की सूच ना दी। तब इसका खुलासा हुआ। साहिल ने 10 फरवरी को ही दूसरी लड़की से शाहिल रहा।